मैं रोया परदेश में भीगा मा का प्यार दुखने दुख से बात की बिन चिठी बिन तार लोटा जो घर को मैं तो ममता उसकी मुस्कुराई मेरी मा की दुआएं मुझे वापस घर ले आई ये आवाज आज कौन नहीं पहचानता होगा इस आवाज ने नजाने कितने हजारों प्रवासियों को उनके घर तक पहुचाया है जी हाँ हम बात कर रहे हैं सोनु सूद की पिछले दो महीनों से दरदर भटक थे प्रवासी मजदूरों को बसों, ट्रेनों और प्लेनों से उनके घरों में पहुचाने में जुटे ने भी दो जगह अपनी आवाज दी है और उनकी आवाज में वो दर्द आसानी से देखा जा सकता है जिसकी वजह से सोनु ने हजारों प्रवासियों की तकलीव समझी इस गाने को अपनी आवाज देने वाले सोनु सूत के बारे में बहुत कम लोगों को ये पता होगा कि जब सोनु सूत की पहली बड़ी फिल्म रिलीज हुई थी तब उनकी मा इस दुनिया में नहीं रही थी सोनु का अपनी मा से एक काफी emotional connection था सोनु आज भी जब मेडिया से बाते करते हैं तो यही कहते हैं कि जो काम मैं आज कर रहा हूँ अपने प्रवासी भायों को उनके घर प पुरी तरह फसे प्रवासी मजदूरों के दर्द को एक भावुक मादवारा अपने बेटे के लिए बेसबरी से किये जा रहे इंपिजार के रूप में दर्शाया गया है खुद को समर्पित किये गए इस गाने को लेकर जब मीडिया ने सोनू सूच से इस बारे में बात की तो सोनू ने कहा ये मेरे लिए बेहत सम्मान की बात है कि किसी के मन में मेरी कोशिशों को लेकर मुझे एक गाना समर्पित करने का खयाल आया इसके लिए मैं राहुल जैन का शुक्रियादा करना चाहता हूँ मैंने गाना सुना है और जब आप ये गाना सुनेंगे और देखेंगे तो आपकी आखों में भी आसु आ जाएंगे फिर से लोरियां सुना दो नमा आसु मेरी आखों में जम से गए है भर के दिल मेरा मुझे अब रुला दो नमा भूखा हूँ मैं तेरे प्यार भरे निवाले का अपने हाथों से एक निवाला खिला दो नमा